imli ki khatti meethi chutney सुनते ही मुंह में पानी आ जाता है, क्योंकि imli ki chutney के बिना कोई भी स्नैक्स अधूरा है, कोई भी चाट अधूरा है। तो चलिए आज बनाते हैं खजूर इमली की खट्टी मीठी चटनी, और वो भी बहुत ही फटाफट से, बहुत ही आसानी से। तो आज हम थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में imli ki chutney बनाएंगे, क्योंकि हमें इसे स्टोर करके भी रखना है। इसे हम फ्रिज में कई दिनों तक स्टोर करके रख सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हमें चाहिए कुकर, क्योंकि कुकर में ये चटनी फटाफट से बन जाती है। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है तकरीबन पचास ग्राम जितना खजूर और सौ ग्राम जितनी इमली। दोनों मिक्स करके बनाएंगे तो चटनी थोड़ी गाढ़ी बनेगी और टेस्ट में भी बहुत ही बढ़िया बनेगी। आप खाली इमली की बनाना चाहते हो तो भी बना सकते हो, खजूर को अवॉइड करना चाहते हो तो भी कर सकते हो। तो चलिए दोनों को मैंने डाल दिया है कुकर में और आधा कप जितना पानी डाल के इसे बॉईल करने के लिए रख दिया है। एक से दो सीटी आने तक इसे हमें बॉईल करना है। खजूर और इमली बॉईल हो रहे हैं तब तक हम आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने तकरीबन दो चम्मच जितनी सौंफ ले ली है और एक चम्मच भर के चीनी ले ली है और सौंफ को अच्छे से कूट लिया है। चीनी डालने से सौंफ अच्छे से बारीक कूट जाती है। अगर आप इसे मिक्सचर में चलाना चाहते हो तो भी चला सकते हो। तो यहाँ पे हमारी इमली और खजूर भी बॉईल होके रेडी है। कुकर का ढक्कन मैंने खोल दिया है और कंची से थोड़ा सा इसे मैंने मैश कर लिया है। और अब ले लेंगे एक छलनी और सारी खजूर और इमली को इसके अंदर डाल देंगे और नीचे रख देंगे एक बर्तन और इस तरह कंची से इसे दबाते हुए हमें छान लेना है। आप इसे ग्राइंडर में भी क्रश कर सकते हो, लेकिन अगर कोई सीड्स रह गया इमली या फिर खजूर का छोटा सीड्स होगा तो भी हमारा जो ग्राइंडर है वो ख़राब हो सकता है, इसीलिए मैंने इसे छलनी से ही छान लिया है। इस तरह भी ये इजीली छन जाता है। तो चलिए अभी अच्छे से छन गया है। फिर उसके अंदर मैंने थोड़ा थोड़ा करके पानी डाला है, तकरीबन आधे कप जितना मैंने पानी लिया है और पानी डालते हुए इसे फिर से हमें अच्छे से छान लेना है। तो ये देखिए सारा मिक्सचर अच्छे से छन गया है, थोड़ा बहुत कचरा है वो रह गया है। चलिए ये मिक्सचर हमारा रेडी है। और अब ये जो मिक्सचर है उसे डाल देते हैं फिर से कुकर में, क्योंकि जो ये बर्तन है मेरे पास उसके अंदर ही मैं फिर से इसे पकाऊंगी। तो बर्तन को मैंने अच्छे से धो लिया है और अब बर्तन को चढ़ा देंगे गैस के ऊपर। गैस की फ्लेम को ऑन कर देंगे और इसके अंदर डाल देंगे एक चम्मच भर के तेल। आप जो भी तेल खाते हो वो डाल सकते हो। और अब डाल देंगे एक चम्मच भर के ज़ीरा। ज़ीरा अच्छे से फूट जाए फिर डाल देंगे आधा चम्मच भर के हींग। हींग से ये चटनी में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, तो हींग ज़रूर डालें। और अब डाल देंगे इमली और खजूर का पानी जो हमने निकाल के रखा है और अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चलिए अब इसके अंदर मसाले कर लेते हैं। तो इसके अंदर डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, तीन चम्मच धनिया जीरा पाउडर और एक चम्मच डाल देंगे सौंफ का पाउडर जो हमने रेडी किया था। धनिया जीरा पाउडर यहाँ पे हमने थोड़ा सा ज़्यादा लिया है क्योंकि इससे चटनी में बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है और चटनी हमारी गाढ़ी भी बनती है। और अब इसके अंदर ऐड करेंगे सौ ग्राम गुड़ और सौ ग्राम चीनी, क्योंकि हमने इमली भी सौ ग्राम ली थी तो ये दोनों चीज़ें हमें सौ सौ ग्राम लेनी है।
तो यहाँ पे मेज़रमेंट कुछ इस तरह रहेगा कि जितनी इमली है उतनी चीनी और उतना ही हमें गुड़ लेना है। चीनी आप डालोगे तो चीनी से इसके अंदर बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है और कलर भी बहुत ही बढ़िया आता है, तो चीनी ज़रूर डालें। और अगर आप चीनी नहीं डालना चाहते हो तो उसके जगह सौ ग्राम गुड़ एक्स्ट्रा ऐड कर लें। और अब लास्ट में इसके अंदर डाल देंगे आधा चम्मच भर के सॉल्ट पाउडर यानी कि सूखे अदरक का पाउडर, जिंजर पाउडर भी इसे बोल सकते हो। और अब इसे हमें आठ से दस मिनट के लिए उबाल लेना है। तो आठ से दस मिनट में हमारी ये चटनी बनके रेडी हो जाएगी। तो आप देख सकते हो कि कितना बढ़िया कलर आया है। इसे आप फ्रिज में बहुत दिनों तक स्टोर करके रख सकते हो। ओके बाय, जय श्री कृष्ण।